नमस्कार दोस्तों, मैं राजन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। हमने हमारे पहले वीडियो में जाना था कि तिलक कितने प्रकार के होते हैं, तिलक शरीर के किन-किन स्थानों पर लगाया जा सकता है, तिलक किन-किन वस्तुओं का लगाया जा सकता है और तिलक का वैज्ञानिक, धार्मिक, आध्यात्मिक और ज्योतिषी महत्व क्या है, इन सभी के बारे में हमने पिछले वीडियो में चर्चा की थी। आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि तिलक किन-किन उंगलियों से लगाया जा सकता है, यानी कौन सी उंगली के लगाने से, कौन सी उंगली से तिलक लगाने से क्या फल की प्राप्ति होती है, राशि अनुसार कौन सा तिलक हमें करना चाहिए या किस ग्रह की शांति के लिए कौन सा तिलक हमें लगाना चाहिए, और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि आप अपने प्रोफेशन के हिसाब से कौन सा तिलक आपको लगाना चाहिए। तो इन सभी विषय पर आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। पुराणों के अनुसार तिलक लगाते समय मध्यमा मतलब मिडिल फिंगर और अंगूठा, इन दोनों का ही प्रयोग करना चाहिए। तिलक का जो आकार है, यानी कि तिलक की जो आकृति है, वो या तो कमल की जो पंखुड़ी होती है उस टाइप की होना चाहिए, या बांस की जो पत्ती होती है उस टाइप का उसका आकार हो सकता है, या मछली का तर-, मछली का जो आकार होता है उस टाइप से उसका आकार हो सकता है, या दीपक की ज्योति की तरह उसका आकार हो सकता है, या शंख की तरह उसका आकार हो सकता है। इतने आकारों का तिलक हो सकता है। और तिलक का जो लेंथ है, तिलक की जो लेंथ है वो दो इंगुल, यानी कि ये दो इंगुल होते हैं, दो इंगुल से लगा के दस इंगुल तक की भी हो सकती है। यानी इसका जो आकार, साइज है वो दो इंगुल से लगा के दस इंगुल तक का हो सकता है। और तिलक लगाने से पूर्व श्री स्वरूपा बिंदी लगाना चाहिए। सबसे पहले बिंदी लगाइए और फिर अंगूठे से तिलक को काढ़िए। इस तरह से तिलक लगा, लगाना चाहिए, यानी ये तिलक लगाने की विधि है। अब आपको मैं बताता हूँ कि कौन सी उंगली का प्रयोग करने से क्या फल मिलता है तिलक लगाने से। अब ये आपको बताता हूँ। जो अंगूठा प्रयोग करते हैं तो अंगूठे के प्रयोग से शक्ति, मध्यमा के प्रयोग से दीर्घायु, अनामिका के प्रयोग से समृद्धि और तर्जनी के प्रयोग से मुक्ति मिलती है। तिलक लगाते समय नाखून बिल्कुल भी टच नहीं होना चाहिए। भगवान को जब भी तिलक करना हो, भगवान को जब भी चंदन लगाना हो, तो आप हमेशा अपनी जो अनामिका उंगली है, मतलब ये जिसको हम, अ, जिसको हम रिंग फिंगर बोलते हैं, उसका ही प्रयोग करना चाहिए। अब हम ये जानते हैं कि कौन से ग्रह को बलवान करने के लिए या शक्तिशाली बनाने के लिए किस वस्तु का तिलक का प्रयोग हमें करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं हम सूर्य को। अगर सूर्य आपकी कुंडली में कमज़ोर है और आप चाहते हैं कि आपका सूर्य बलवान हो तो आपको लाल चंदन या केसर का तिलक करना चाहिए।
अगर आपको लगता है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा कमज़ोर अवस्था में बैठा हुआ है तो आपको सफ़ेद चंदन या दही का तिलक करना चाहिए। मंगल को बलशाली बनाने के लिए आपको कुमकुम का तिलक करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका बुध ग्रह स्ट्रांग हो तो आपको हरी चंदन या अष्टगंध का तिलक करना चाहिए। आप अच्छी बुद्धि पाना चाहते हैं और अच्छी पढ़ाई करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका बृहस्पति ग्रह स्ट्रांग हो तो आपको हल्दी या केसर का तिलक करना चाहिए। आप चाहते हैं कि आप फेमस हो, आपका फेम दुनिया में जाना जाए और आपकी बात सब सुने, अगर ऐसा आप करना चाहते हैं, मतलब कि आप अपने शुक्र ग्रह को स्ट्रांग करना चाहते हैं, तो आपको दही का तिलक या इत्र का तिलक लगाना चाहिए। आप चाहते हैं कि आपकी कुंडली में शनिदेव आपको परेशान किसी तरह से कर रहे हैं या शनि की स्थिति ठीक नहीं है आपकी कुंडली में, तो आपको काजल का तिलक या फिर भस्म का तिलक लगाना चाहिए। चलिए ये तो होगा कि हम ग्रहों को किस तरह से स्ट्रांग कर सकते हैं, कौन सा तिलक लगाकर। अब हम जानते हैं किस राशि वालों को कौन सा तिलक लगाना चाहिए, मतलब किस राशि के लोगों को कौन सी वस्तु का तिलक लगाएँ जिससे कि उनको फ़ायदा हो। तो बात करते हैं हम मेष राशि की। मेष राशि वालों को कुमकुम का तिलक लगाना चाहिए। वृष राशि वालों को सफ़ेद चंदन का तिलक लगाना चाहिए। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आपको अष्टगंध का तिलक लगाना चाहिए। अगर आपकी राशि कर्क है तो आपको सफ़ेद चंदन का तिलक लगाना चाहिए। सिंह राशि वालों को लाल चंदन का तिलक लगाना चाहिए और कन्या राशि वालों को हरी चंदन या फिर अष्टगंध का तिलक लगाना चाहिए। अगर आपकी राशि तुला है तो आपको दही का तिलक लगाना चाहिए और अगर आपकी राशि वृश्चिक है तो आपको सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए। धनु राशि वाले लोगों को हल्दी का तिलक लगाना चाहिए, जबकि मकर राशि वाले लोगों को काजल का तिलक लगाना चाहिए। अगर आपकी राशि कुंभ है तो आपको भस्म का तिलक लगाना चाहिए और अगर आपकी राशि मीन है तो आपको पीले चंदन का तिलक लगाना चाहिए। तो ये हुआ राशि के हिसाब से तिलक। अब हम जानते हैं प्रोफेशन के हिसाब से आपको किस तरह का तिलक लगाना चाहिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप अपने प्रोफेशन के हिसाब से तिलक लगाएंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। और ऐसा नहीं कि जो अभी प्रोफेशन में है वही ऐसा करें, जो उस प्रोफेशन में जाना चाहते हैं, मान लीजिए बच्चा अभी पढ़ रहा है और किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन में वो जाना चाहता है तो वो भी इस तिलक का इस्तेमाल कर सकता है। जो लोग राजनीति वाले हैं या राजनीति में जाना चाहते हैं, जो लोग आईपीएस और आईएएस की तैयारी कर रहे हैं या उसमें पदस्थ हैं या फिर मैनेजमेंट और प्रबंधन का कार्य करते हैं, उन सभी लोगों को लाल चंदन या फिर केसर का तिलक लगाना चाहिए। अगर आप सेना में हैं, पुलिस में हैं या किसी स्पोर्ट एक्टिविटी के आप सदस्य हैं या फिर आप एक इंजीनियर हैं तो आपको कुमकुम का तिलक लगाना चाहिए। अगर आप एक शिक्षक हैं, प्रोफेसर हैं, जज हैं या कोई बैंक ऑफिसर है तो आपको हल्दी या हल्दी प्लस केसर का तिलक लगाना चाहिए। व्यापारी, लेखक, अकाउंटेंट, गाइड, बहुत सी भाषा बोलने वाले यानी कि जिसको हम बहुभाषी बोलते हैं वो लोग, नर्स और कोरियर सेवा देने वाले लोगों को अष्टगंध या हरी चंदन का तिलक लगाना चाहिए। डॉक्टर, फोटोग्राफर, ब्यूटिशियन और रेडीमेड का व्यापार करने वाले लोगों को सफ़ेद चंदन या इत्र का तिलक करना चाहिए। लेबर, लेबर मैनेजमेंट, बिजनेसमैन या इंटरप्रेन्योर, जिसको हम उद्यमी भी कहते हैं, इसका काम करने वाले लोगों को काजल या फिर भस्म का तिलक करना चाहिए। तो ये थी तिलक से जुड़ी हुई जानकारी। इसके दो वीडियो हैं, एक पिछला वीडियो और एक ये वीडियो, भाग एक और भाग दो। अगर इन दोनों में किसी प्रकार की आपको कोई शंका हो, किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन हो, तो आप मुझे कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। मैं आपके सभी क्वेश्चनों का आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो कैसे लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।